So hello everyone and I welcome you all to Unacademy CUET current affairs. आज है फोर्टीन ऑफ दिसंबर और मैं हमेशा current affairs की स्टार्टिंग करता हूं इंपॉर्टेंट डे के साथ। क्यों हम स्टार्ट करते हैं? क्योंकि इंपॉर्टेंट डेज आपके CUET एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और लास्ट ईयर भी हमने एग्जाम में देखा था कि इंपॉर्टेंट डेज ना सिर्फ आपके current affairs से आए थे बल्कि आगे भी एक दो मंथ में जो इंपॉर्टेंट डेज थे उसमें से भी क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो अब हम यहाँ पे देखते हैं कि आज है फोर्टीन ऑफ दिसंबर और बेसिकली आज हम मनाते हैं नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे। देखिए एनर्जी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और हमारे पास रिसोर्सेज भी जो हैं वो लिमिटेड है, तो हमें कंजर्व करनी है एनर्जी, ज्यादा ऐसी बेफिजूल में यूज नहीं करनी। और कार्बन प्रिंट्स भी हमारे बढ़ते जा रहे हैं, है ना, कार्बन भी एमिट हम ज्यादा करते हैं। अब इसी में हम ये कहेंगे कि एक बहुत ही बड़ी इंफॉर्मेशन आपके पास आ रही है कि यूनाइटेड स्टेट के जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने कंफर्म किया है कि न्यूक्लियर फ्यूजन पॉसिबल हो गई है। अच्छा, न्यूक्लियर फ्यूजन अगर पॉसिबल हो गई और हम इसको पावरफुली यूज कर पाए पावर जनरेशन के लिए, तो आपके पास एक ये क्लीन फ्यूल है। जितना फ्यूल हम यहाँ पे पेट्रोल वगैरह खर्च कर देते हैं ना, न्यूक्लियर एनर्जी तो क्या है कि आपके लिए बहुत ही कम फ्यूल में ही बहुत ज्यादा एनर्जी प्रोवाइड कर देगी। तो ये कहाँ हुआ है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारे पास ये हुआ है Lawrence Livermore National Laboratory California में है, तो यहाँ पे ये काम हुआ है। लेट मी एक्सप्लेन यू कि क्या एक्चुअली साइंटिस्ट ने किया है और ये रिवोल्यूशनाइज कर देगा। वैसे तो यूएसए हमें कह रहा है कि ये तीन फायदे करेगा यूएस गवर्नमेंट को। पहला फायदा ये है कि हमारे पास ये क्लीन फ्यूल है तो कार्बन जितना वो एमिट करते हैं वो उसको कम करेंगे। दूसरी चीज अगर बताएं तो उन्होंने कहा जो न्यूक्लियर हेड्स उनके होते हैं उनको उन्हें बार बार टेस्टिंग करनी होती है, तो वो टेस्टिंग की उन्हें जरूरत नहीं पड़ेगी, यहीं लेबोरेटरी से उनका टेस्ट हो जाएगा, ठीक है। और तीसरी चीज, वो फ्यूचर में इसको डेवलप करके पावर जनरेशन को बिल्कुल क्या करेंगे, जो ऑयल पे डिपेंडेंसी थी उसको खत्म कर देंगे, ठीक है। तो अब देखते हैं कि क्या इन्होंने काम किया। इन्होंने यहां पे काम क्या किया कि सबसे पहले पावरफुल लेजर लाइट्स ली। अब ये पावरफुल लेजर लाइट्स 192 उन्होंने लेजर लाइट्स ली थी और इसमें क्या किया, एक गोल्ड का कंटेनर लिया। अब ये जो लेजर लाइट है, हम सीधा क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हमारे पास फ्यूल रखा हुआ है, हम फ्यूल पे ना मार के ये लेजर लाइट हम मार रहे हैं इस पे, गोल्ड के कंटेनर पे। अब गोल्ड के कंटेनर पे जब ये लेजर लाइट को मारा गया तो तीन, three into ten to the power six degree, सोच रहे हैं, सन से भी ज्यादा का टेम्परेचर हमने क्या करा, गेन कर लिया। अब इस टेम्परेचर की वजह से क्या हुआ, एक्सरेज यहां से निकलनी स्टार्ट हुई और इस एक्सरे ने क्या किया, जो फ्यूल कैप्सूल रखा हुआ था इसको ट्रिगर किया और ये एकदम से क्या हुआ, ब्लास्ट हो गया। अब इस फ्यूल के अंदर हमारे पास बेसिकली हमने क्या रख रखा था, हमने हाइड्रोजन के दो आइसोटोप्स होते हैं, ड्यूटेरियम और ट्रीटियम, इन दोनों को रखा हुआ था और हमारे पास ये दोनों जुड़ के हमारे पास क्या बन गया, हीलियम बन गया। और हीलियम बनने के साथ एक न्यूट्रॉन रिलीज हुआ और काफी high enormous amount of energy हमारे पास रिलीज हुई। अर्लियर क्या होता था, बेसिकली आपको अगर न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन करवानी होती है तो आपको फिशन रिएक्शन से काफी ज्यादा एनर्जी यहां पे प्रोड्यूस करनी होती है और उसके बाद फिर आपके पास न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन हो सकती है। तो काफी ज्यादा एनर्जी हम ही प्रोवाइड कर देते हैं, आ, हमें जितनी एनर्जी मिलती है वो काफी कम होती है, बट यहां पे 50% एनर्जी हमें ज्यादा मिली। तो अगर ये प्रैक्टिकली हो गया तो काफी रिवोल्यूशनाइज कर देगा ये जो आपके पास एनर्जी सेक्टर है। इंपॉर्टेंट डेज में अगर मैं कहूं तो अभी ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर पे हमारा एक और इंपॉर्टेंट डे था।
यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे, ठीक है, तो ट्वेल्थ दिसंबर पे। और इसके ऊपर काफी क्वेश्चंस पूछे गए हैं अभी हाल फिलहाल में जितने भी एंट्रेंस एग्जाम हो रहे हैं। जैसे कि आयुष्मान भारत, आप जानते हैं कि इंडियन गवर्नमेंट द्वारा एक चलाया जा रहा है स्कीम है जिसमें सभी को हम क्या कहते हैं हेल्थ कवरेज प्रोवाइड कर रहे हैं। तो इसमें आपसे पूछा गया है कि आयुष्मान भारत योजना gives health insurance of worth, कितने तक का इंश्योरेंस देता है ये आपको पता होना चाहिए, फाइव लाख तक का रहता है हमारे पास। एक और क्वेश्चन इसी पे, the Ayushman Bharat scheme was started in, ये आयुष्मान भारत स्कीम कब रिलीज हुई थी? होता क्या है ना कि जो गरीब लोग हैं ना, या मिडिल क्लास की भी अगर बात करें तो अगर एक बार अगर आप हॉस्पिटल में एडमिट हो गए हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल में अगर चले गए, तो इलाज का जो खर्चा होता है काफी ज्यादा आ जाता है। और अगर आप अपने जेब से पैसा दे रहे हैं तो, तो बहुत ही ज्यादा, मतलब एकदम से आप मान सकते हैं पूरे जीवन की जो कमाई है वो एक, एक ही बार में दस पंद्रह दिन में चली जाती है। तो इसके लिए भारत सरकार ने क्या करा है, सभी को इंश्योरेंस मिले, सुविधा मिले इंश्योरेंस की, तो वो ये स्कीम स्टार्ट करी है आयुष्मान भारत। तो ये एक्चुअली हमारे पास स्टार्ट हुई थी झारखंड में ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर 2018 में। आइए अब आगे आते हैं। तो आप देख रहे हैं current affairs CUET एग्जाम के लिए, और मैं काफी ज्यादा कोशिश करता हूं कि आपके current अफेयर जो हम बताएं ये रेलिवेंट रहे आपके CUET एग्जाम से, और आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को बेसिस बनाते हुए मैं यहाँ पे current affairs कराता हूँ। My name is Manoj Kumar और मेरे काफी स्टूडेंट नेशनल ही नहीं इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज में भी पढ़ रहे हैं। और आप मेरी क्लासेस अगर Unacademy पर करना चाहते हैं ज्वाइन, तो आप यूज कर सकते हैं कोड MS25, फ्री में क्लासेस अनलॉक भी कर सकते हैं और मैक्सिमम डिस्काउंट जो उस समय पर चल रहा होगा वो आपको मिल भी जाएगा। आइए बढ़ते हैं आगे। एक और अगर बात बताएं तो ईशान किशन ने फास्टेस्ट ओडीआई डबल सेंचुरी बना दी है बांग्लादेश वर्सेस इंडिया के मैच में। तो काफी लेट हो गए हैं, बट ये इंफॉर्मेशन भी काफी इंपॉर्टेंट है। और आप मुझे क्या कमेंट में करके बता सकते हैं कि ये जो ईशान किशन है ये आईपीएल में किस टीम से खेलते हैं और इसके अलावा ये रणजी किस टीम से खेलते हैं। तो ये दो आपके क्वेश्चन बन सकते हैं आपके CUET एग्जाम के लिए, इसलिए मैंने ये यहां पर दिया। फिर अगर इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स की अगर बात करें तो अभी हाल फिलहाल में हमारे पास कई स्टेट्स में इलेक्शंस हुए हैं, जैसे हिमाचल प्रदेश में इलेक्शन हुए, गुजरात में इलेक्शन हुए, तो उनके न्यू चीफ मिनिस्टर बने हैं। इलेक्शन से पहले की खबरें आपके लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, इलेक्शन के बाद की इंफॉर्मेशन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। उसमें पहला रहता है हमारे पास चीफ मिनिस्टर कौन था और दूसरा रहता है कि गवर्नर कौन था, बिकॉज उस टाइम पर जो शपथ दिलवाते हैं वो गवर्नर होते हैं, और शपथ जब दिलवाते हैं तो जो एग्जामिनर रहता है वो गवर्नर में भी ज्यादा इंटरेस्टेड रहता है। तो जैसा कि आप जानते हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू हमारे पास क्या है, बन गए हैं हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर, और गवर्नर जो है हिमाचल प्रदेश के वो है राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर सर। तो इनको आपको याद रखना है। इसके अलावा गुजरात के जो चीफ मिनिस्टर थे वो रिपीट करेंगे अपना टर्म जो है, क्योंकि बीजेपी को मेजोरिटी मिल गई है, तो भूपेंद्र पटेल ही सर रहेंगे हमारे पास चीफ मिनिस्टर गुजरात के। और आपको याद करके रखना है कि गवर्नर, यहाँ पे ये गलत है, गवर्नर जो हमारे पास गुजरात के हैं वो है आचार्य देवव्रत।
इसके अलावा वंदे भारत एक मिड हाई स्पीड रेलवे है हमारे पास इंडिया की। तो अभी वंदे भारत का वर्जन टू चल रहा है, ये आपको एक बेसिकली याद रखना है। तो वर्जन टू चल रहा है। इंडियन डेवलप ये एक इंजन है और वंदे भारत की छह रूट्स पे ये ट्रेन चल रही है। ट्रेन का नाम अभी बिलासपुर जंक्शन, नागपुर जंक्शन जो है वंदे भारत एक्सप्रेस, इसको अभी पीएम मोदी ने इनोग्रेट किया था। तो आपको बेसिकली याद रखना है कि वंदे भारत जो है वो कब लॉन्च हुई थी, फिफ्टींथ ऑफ फरवरी 2019 को लॉन्च हुई थी। और अभी कौन सा वर्जन चल रहा है हमारे पास, सेकंड वर्जन चल रहा है। तो ये आपको एक याद करके रखना है। अब आते हैं आगे। अब एक बहुत बड़ी खबर आपके लिए है कि CUET एग्जाम के बाद, जैसा कि आप जानते हैं कि आप वेरियस यूनिवर्सिटीज में जाएंगे, तो यूजीसी रिकमेंड कर रही है कि जो ऑनर्स के कोर्सेज है ना उसको फोर इयर्स के बना दी जाए और कंपलसरी कर दिया जाए। तो यूजीसी ने प्रपोज किया है, बना नहीं है अभी। UGC proposes to make four year UG courses compulsory for getting an आपके पास ऑनर्स की डिग्री। तो ऑनर्स की डिग्री की अगर बात करें तो यूजीसी ने ये प्रपोजल दिया है। तो आप बताइए कि आपके लिए अच्छा है कि बुरा है। देखिए CUET एग्जाम या फिर कोई भी एंट्रेंस एग्जाम अगर आपको इंडिया में निकालना है जो काफी कॉम्पिटेटिव हो गया है, क्योंकि नंबर ऑफ एस्पिरेंट्स क्या है काफी ज्यादा हाई है। तो देखिए आपका सिर्फ गोल नहीं होना चाहिए कि CUET एग्जाम निकालना है, आपको इसके अलावा क्या है एक पाथ भी पता होना चाहिए, because winners and losers have same goal. एक ही गोल होता है, सबको एडमिशन चाहिए, बट एक पाथ जो होता है ना वो आपको अलग बनाता है। पाथ क्या है कि आपको कौन सी चीज पढ़नी है, कौन से रिसोर्सेज से पढ़ना है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है और उसके लिए Unacademy आपके साथ है। अगर हम बात बताएं तो आपको लिमिटेड रिसोर्सेज करने हैं CUET एग्जाम के लिए, लिमिटेड आपका सिलेबस है, रिटर्न फॉर्मेट में आपको तैयारी करनी है और जो हम बताएंगे उसको आप रिवाइज करते रहेंगे कंटिन्यूसली तो आप बहुत ही अच्छा स्कोर कर पाएंगे। Unacademy ज्वाइन अगर आप कर रहे हैं तो आप यूज कर सकते हैं कोड MS25, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट यहां पर मिल जाएगा। और इस चैनल को Subscribe करना मत भूलना, because यहां पे आपको फ्री में Aarambh Batch स्टार्ट हुआ है जिसमें आपकी पूरी तैयारी करवाई जा रही है। तो फ्री में भी आप यहां पे पढ़ सकते हैं और मेरी Special Classes को भी ज्वाइन कर सकते हैं। Till then thank you, bye bye.